जय मसीह के दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है यशायाह के पुस्तक, उसका छियासठवां अध्याय और उसका दूसरा पद। वचन कहता है, यहोवा की यह वाणी है, ये सब वस्तुएँ मेरे हाथ की बनाई हुई हैं। इस प्रकार से ये सब वस्तुएँ अस्तित्व में आई, परंतु मैं ऐसे व्यक्ति पर दृष्टि करूँगा जो दीन और टूटे मन का हो और जो मेरे वचन के कारण थरथराता हो। धन्यवाद पिता तेरे इस पवित्र सामर्थी वचन के लिए। परमेश्वर, तूने हमें बताया है कि तूने अपने वचनों के द्वारा इस पूरी सृष्टि को बनाया और इसी तरीके से ये सारी चीजें जो दिखती हैं वो काम में आई, उनका अस्तित्व ठहरा। लेकिन इन सबसे ऊपर तू है, इन सबसे ऊपर। इसलिए जो लोग सृष्टि की उपासना करते हैं वो जाने कि सृष्टिकर्ता महान है। हमें उस सृष्टिकर्ता को पूजना है, उसके कारण जो हम जीवन पाते हैं हमें उसको नमन करना है। वचन हमें सिखाता है कि हमारे मन में दीनता आनी चाहिए परमेश्वर के लिए, अपने लिए। हम जाने कि हम कौन हैं। दीनता क्या है? दीनता वो है कि हमें अपने आप को रिक्त करना है इस सारे उपासनाओं से, इस सारी वासनाओं से, इन सारी लालसाओं से जो संसार में दिखती हैं, उन सब से हमें अपने आप को दीन करना है, रिक्त करना है। तभी परमेश्वर का आशीष, तभी परमेश्वर का अभिषेक, तभी परमेश्वर की प्रतिज्ञाएँ हमारे जीवन में काम कर पाएँगी और हम उस आशीष को पा पाएँगे। दोस्तों, मत्ती 5:2 में परमेश्वर ने यही वचन, यीशु मसीह ने पहली, पहले अपना उपदेश ये कहा है कि धन्य है वो व्यक्ति जो मन का दीन है, क्योंकि वो स्वर्ग का अधिकारी होगा। धन्य शब्द अगर हम सांसारिक भाषा में इसको देखें तो लोग समझते हैं धन्य वो व्यक्ति है जिसके पास पैसा है, धन्य वो व्यक्ति है जिसके पास शक्ति है, धन्य वो व्यक्ति है जिसके पास मकान है, जिसके पास प्रॉपर्टी है। लेकिन यहाँ पर Bible कहती है कि धन्य वो व्यक्ति है जो मन का दीन है। हमें अपनी दीनता को पहचानना है। कई बार लोग अपने मुँह से कहते हैं कि मैं निर्बल हूं, मैं कुछ नहीं कर सकता हूं, लेकिन आत्मा में उसका विचार नहीं करते हैं, उसको एहसास नहीं करते हैं। दोस्तों, हमें आत्मा में उसको समझना है, क्योंकि धन्य है वो मन का जो दीन है। मन की दीनता स्वभाव से, स्वभाव का गुण नहीं है। मन की दीनता में स्वाभाविक गुण नहीं है, मन की दीनता में आत्मिक गुण है। हमें उस आत्मा के साथ अपनी दीनता को पहचानना है। अगर हम ये समझते हैं कि हम अपनी शक्ति, अपने सामर्थ्य के द्वारा मसीह जीवन जी सकते हैं, तो हम गलत सोचते हैं। दोस्तों, हमारे अंदर कोई ऐसी शक्ति नहीं कि हम मसीह जीवन जी सकें। पवित्र आत्मा के द्वारा, उसकी आत्मा के द्वारा, उसके सामर्थ्य के द्वारा, उसकी कृपा के द्वारा, उसकी दया के द्वारा हम मसीह जीवन जी सकते हैं। हमारे अंदर कोई शक्ति नहीं है, हम कुछ नहीं हैं, हम शून्य हैं, हम रिक्त हैं। इसलिए हमें अपने आप को दीन बनाते हुए परमेश्वर के चरणों में रहना है। इसलिए पहला पतरस पांच का पांच कहता है कि परमेश्वर अभिमानियों का सामना करता है और दीनों पर अनुग्रह करता है।
याद करिए वो वचन, याद करिए वो दृश्य जब पतरस की नाव में यीशु मसीह सवार थे और यीशु मसीह की भलाई को देखते हुए, यीशु मसीह के पवित्र सामर्थ्य काम को देखते हुए पतरस ने अपने आप को दीन कहा, अपने आप को दीन किया और यीशु मसीह से कहा कि मैं एक पापी हूँ, मेरे सामने से हट जा प्रभु, मैं तेरे योग्य नहीं हूँ। हालेलुया। और यीशु मसीह ने उसे उठाया और अपने गले लगाया। महान प्रेरित पत्र पौलुस ने भी अपने आप को दीन किया और फिलिप्पियों के पत्र हमें बताती है कि यीशु मसीह ने कैसे अपने आप को दीन किया इस संसार में रहते हुए, हमारे लिए, हमारे लिए वो उपदेश देने के लिए, हमारे लिए वो गवाह बने और वो अपने आप को दीन किया। इसलिए दोस्तों, हमें अपने आप को दीन करना है और प्रभु के चरणों में अपने आप को रखना है। दीनता के साथ हमें परमेश्वर की सेवा करनी है। दीनता के साथ हमें उसके वचनों को अपने जीवन में उतारना है और उसके वचन के अनुसार ही अपने जीवन को चलाना है, क्योंकि वही सत्य है, वही जीवन है, वही मार्ग है। इसलिए आइए हम प्रार्थना करते हैं कि परमेश्वर हमारे अंदर दीनता हमेशा बनी रहे, तेरी कृपा हमेशा बनी रहे, तेरी दया हमेशा बनी रहे। हम दीन बनकर तेरे, तेरे विचारों, तेरे उपदेशों को अपने जीवन में उतारें, तेरे गुणों को अपने जीवन में उतारें और जैसा तूने जीवन जिया है उसी तरीके से अपने जीवन को बिताएं। हम सुनने वालों के लिए प्रार्थना करते हैं परमेश्वर कि वो इस सच्चाई को अपने मन में उतारें और दीनता के साथ हम सब मिलकर, हम एक मन होकर, हम दीनता के साथ प्रभु तेरी सेवा करें। यीशु मसीह के पवित्र सामर्थ्य नाम से मांगते हैं, आमीन।